क्या कपिल शर्मा शो धीरे धीरे अपना चार्म लूज कर रहा है? क्या कपिल शर्मा के शो में अब वो बात नहीं रही जो पहले हुआ करती थी? क्या कपिल शर्मा के शो में जोक्स और डायलॉग्स सब रिपीट होते जा रहे हैं? क्या एक जैसी चीज़ें ही बार बार दिखाई जा रही हैं? वेल ऐसी ही कुछ रिपोर्ट अब सामने आई है। कपिल शर्मा के पिछले कुछ एपिसोड्स देखे, एपिसोड्स उतने ज़्यादा फनी नहीं लगे जितना ये शो पहले आया करता था। इनफैक्ट एक एपिसोड में जहां पर इंडस्ट्री के सबसे बड़े सुपरस्टार गोविंदा, जो अपनी कॉमेडी टाइमिंग के लिए जाने जाते हैं, उनका वाला भी जो एपिसोड था कपिल शर्मा का, वो भी इतना फनी नहीं था। जब इतने बड़े कॉमेडी के सुपरस्टार के साथ भी ये एपिसोड फनी नहीं बन सकता तो शायद शो में कुछ ना कुछ तो कमी है। यही कारण है कि कपिल शर्मा के शो को लेकर रिपोर्ट आई है जिसमें कहा है कि इसमें कुछ चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा अब बोर्ड लगने लगी है। सबसे पहली बात, अर्चना पूरन सिंह को लेकर जोक्स। अर्चना पूरन सिंह की बॉडी को लेकर बात कही जाती है कि उनकी बॉडी जो है वो मर्दाना है, तो कहीं ना कहीं शो में बॉडी शेमिंग की जा रही है। इसके अलावा अर्चना पूरन सिंह को सिद्धू के नाम से हमेशा टीज किया जाता है, ये बहुत घिसा पिटा हो गया है। सिर्फ कपिल ही नहीं, कृष्णा, कीकू सब लोग आकर अर्चना को बस इन्हीं सेम जोक्स से चिढ़ाते हैं। दूसरा, कृष्णा के गोविंदा को लेकर जोक्स। कृष्णा जब भी स्टेज पर आएगा या तो गोविंदा की स्टाइल में कुछ करेगा या कीकू कृष्णा को गोविंदा के नाम से चिढ़ाएगा। गोविंदा का नाम रिपीटेडली इस शो में लिया जाता है और उसी से ह्यूमर पैदा करने की कोशिश किया जाता है, जो अब बहुत ज़्यादा लेम लगता है। कपिल शर्मा शो के कई सारे एपिसोड्स और कई सारे सीजन्स आ चुके हैं, लेकिन इस शो में चंदू के किरदार को लेकर क्रिएटिविटी के नाम पर जीरो है। चंदू शुरुआत से लेकर अब तक वैसे के वैसे ही है, कुछ डिफरेंट कैरेक्टर नहीं किया, वही उनका ओए होए और वही उनका मुस्कुरा देना, बस यही चीज़ें चंदू की चली आ रही है। इतना ही नहीं, इस रिपोर्ट में चंदू के बारे में ये भी कहा गया है कि कपिल शर्मा ने चंदू को इसलिए रखा है क्योंकि वो उनके दोस्त है, अदरवाइज इंडस्ट्री में कुछ खास चंदू के पास काम भी नहीं। हालांकि कपिल की ये बात अप्रिशिएटिव है कि चाहे लोग कुछ भी कहे, वो अपने बचपन के दोस्त को अपने साथ लेकर चलते हैं। शुमोना की तो कभी हाइट को लेकर, कभी लिप्स को लेकर या कभी उनकी शक्ल को लेकर बुराई होती ही है, यानी कि कहीं ना कहीं शुमोना को तो सिर्फ शेम करने के लिए ही रखा गया है। हालांकि इस बार इस सीजन में शुमोना के लिए कुछ डिफरेंट चूज किया गया, लेकिन वो चिल होटल के रूप में, उसकी मालकिन के रूप में आज तक अपने उस किरदार को एस्टैब्लिश नहीं कर पाई है। शुमोना ना भी हो एपिसोड में तो ऐसा लगता नहीं है कि शुमोना को आज मिस किया। इस तरीके से शुमोना का किरदार होना ना होना एक जैसी बात है। कपिल शर्मा ने इनिशियली अपने शो में फ्लर्टिंग करना शुरू की थी और तब ये फ्लर्टिंग बहुत अच्छी लगती थी, लेकिन अब जब कपिल शर्मा फ्लर्टिंग करते हैं तो वो अजीब लगता है। टाइम के साथ साथ ऐसा लगता था कि कपिल शर्मा के जोक्स मैच्योर हो जाएंगे, लेकिन वो मैच्योरिटी उनके इस शो में अभी तक दिखाई नहीं दी है। सबसे बड़ी बात, इस शो में जो आता है कॉमेडी के नाम पर गाने भी गाकर जाता है। पहले अकेले कपिल शर्मा ही गाने गाते थे, अब तो सुदेश लहरी को भी इस Show में ले लिया है। सुदेश लहरी डायलॉग बोलने से ज़्यादा तो गाने गाते हैं और जब भी वो अपने डायलॉग्स बोलते हैं तो अक्सर डायलॉग्स भूल भी जाते हैं। हमने Show में कई बार देखा है कि Show में जो किरदार है उन्हें इतने लंबे डायलॉग्स दिए जाते हैं कि वो डायलॉग्स याद रखने के लिए अपने हाथों पर लिख कर आते हैं, जो साफ-साफ Show में कई बार नज़र भी आया है।